नमस्कार, मैं हूँ कुमार गजेंद्र, JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। कुछ खबरें ऐसी होती हैं जो सामने होते हुए भी फिसल जाती हैं, लेकिन एक अच्छे जर्नलिस्ट, एक अच्छे जर्नलिस्ट का सबसे बड़ा कर्तव्य ये होता है कि वो उस खबर को भी पकड़ ले जो खबर किसी को दिखाई ना दे रही हो। जी हाँ, ये एक बड़ी बात है। हम आपको ये बताना चाहते हैं कि किस तरीके से आज अरविंद केजरीवाल की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है और वो खुद भी मान चुके हैं कि अब उनके बुरे दिन थमने वाले नहीं हैं। अब वो जहाँ से शुरू हुए थे उससे भी बदतर स्थिति में पहुँचने वाले हैं, यानी कि जल्दी ही वो तिहाड़ जेल के शिकंजों के पीछे होंगे। जो सेटबैक हुआ है, आप समझिए, हो सकता है कि आपने इस बात को आज नोटिस ना किया हो, लेकिन आज एक बड़ी बात देखने को मिली। पिछले 9 साल के अंदर जिस चीज से पूरी दिल्ली की जनता ऊब चुकी थी, लाखों करोड़ों रुपए के एडवर्टाइजमेंट सिर्फ इसलिए दिए जाते थे कि अरविंद केजरीवाल का चेहरा दिखाई दे लोगों को। हर बात में अरविंद केजरीवाल दिखाई, दिखाई दिया करते थे। हम आपको बताएँ कि हर, हर गली मोहल्ले के टॉयलेट के ऊपर फोटो लगी हुई है, बसों के ऊपर फोटो लगी हुई है, नाली खड़ंजों के उद्घाटन में उनकी फोटो का इस्तेमाल होता है। मतलब आप समझिए कि किस तरीके से ये सारी चीजें होती हैं। मैंने एक खबर लिखी थी जब ये, अ, साउथ में गलियारे को तोड़ा जा रहा था, अ, शीला दीक्षित ने जो बनवाया था, तो पहली बार ऐसा हुआ कि किसी, अ, हमेशा ये कहा जाता है कि, अ, जो स-, मुहूर्त होता है उस पर नारियल तोड़ा जाता है, लेकिन ये पहली बार हिंदुस्तान के दिल्ली के इतिहास में हुआ कि किसी चीज के विध्वंस में नारियल तोड़ा गया था। यानी कि जब उस गलियारे को तोड़ने की शुरुआत इन्होंने कराई केजरीवाल एंड कंपनी ने सरकार में आकर, तो बाकायदा उसका साउथ दिल्ली को जो जोड़ता था गलियारा, उसको इन्होंने, अ, बाकायदा नारियल तोड़ के उसका विध्वंस का, उसको तोड़ने के लिए भी नारियल तोड़ा गया था। बहुत ही घटिया काम था, देख कहा जाए तो शर्मनाक थी ये सारी स्थिति। लेकिन हर बार में हर जगह पर अपनी फोटो चिपकाने वाले अरविंद केजरीवाल के साथ आज एक नई चीज सामने आई। बीते 9 साल के अंदर ये पहली बार हुआ है। आप भी इस बात को जरूर महसूस कीजिएगा। ये आज का अखबार है और इसमें देखिए कि ये एक इश्तिहार बहुत सभी अखबारों को, सभी चैनलों को ये दिया गया है, सभी अखबारों को दिया गया है ये इश्तेहार। इसको जरा गौर से देखिएगा, बड़े करके मैं आपको जरूर इसको अपने एडिटर को कहूँगा कि इस इस इश्तेहार को एक बड़ा फोटो करके इसमें वीडियो के अंदर लगाया जाए। तो ये जो एड है आप इसको जरा गौर से देखें। आज इसमें जो कहीं पर भी अरविंद केजरीवाल का फोटो दिखाई नहीं दे रहा है। बहुत बड़ी बात है, दुनिया इधर से उधर हो जाए लेकिन ऐसा हो नहीं सकता था। लेकिन आज पहली बार नौ साल के अंदर केजरीवाल की सरकार के कार्यकाल के दौरान ये पहला वाकया है जब इतनी बड़ी बात हुई हो और अरविंद केजरीवाल का कहीं पर भी फोटो ना हो। हम आपको इस इश्तेहार के बारे में भी बताते हैं। सबसे ऊपर लगा लिखा है, दिल्ली सरकार आपकी सरकार, 500 नई इलेक्ट्रिक बसें दिल्ली की सड़कों पर, 500 नई बसें दिल्ली की सड़कों पर, महिलाओं के लिए सभी बसों में सभी दिन मुफ्त यात्रा। बहुत बढ़िया। शुभारंभ है 14 दिसंबर 2023, समय सुबह 10 बजे, स्थान आईपी डिपो दिल्ली। मुख्य अतिथि हैं विनय कुमार सक्सेना, उपराज्यपाल दिल्ली। विशिष्ट अतिथि हैं अरविंद केजरीवाल, मुख्यमंत्री दिल्ली। और गरिमामय उपस्थिति है जो मंत्री साहब थे कैलाश गहलोत, परिवहन मंत्री, जिनको हाल ही में जिनसे एक विवाद के चलते उनसे उनका कानून मंत्रालय छीन लिया गया है, उनका भी कैलाश गहलोत साहब परिवहन मंत्री जो है, गरिमामय उपस्थिति सिर्फ उनकी है मंत्री जी की। और ये नीचे लिखा है परिवहन विभाग, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, दिल्ली सरकार। ये एड है। इस इतने बड़े एड में कहीं पर भी अरविंद केजरीवाल एंड कंपनी किसी की भी फोटो नहीं है, केजरीवाल की तो बिल्कुल भी नहीं है। जो केजरीवाल डेंगू से दिल्ली लड़ रही है, दिल्ली में हजारों लोग डेंगू से मर जाते हैं, उसके बाद वो बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगाकर ये चेहरा चमकाते हैं कि डेंगू से दिल्ली लड़ रही है, पहली बार डेंगू का सामना कर रही है दिल्ली। अरे सफाई में भी लगा देंगे, हर चीज में क्या क्या नहीं ऐड दिखाने के लिए, अपना चेहरा दिखाने के लिए अरविंद केजरीवाल करते थे। ये पहली बार ये देखने को मिला है। सचमुच आप इसको गौर कीजिए और महसूस कीजिए कि एक वो आदमी जो हर चीज में अपना चेहरा दिखाना चाहता है, आज इतने बड़े ऐड से वो नदारद है। ये कैसे हुआ, क्या हुआ, इससे सीधा-सीधा अगर बॉडी लैंग्वेज को समझा जाए, अरविंद केजरीवाल की स्ट्रेटेजी को देखा जाए, तो समझ लीजिए उनका डिमोशन बुरी तरीके से शुरू हो चुका है और वो टेंशन में आ चुके हैं। उनका बुरा वक्त अब शुरू हो चुका है अरविंद केजरीवाल का। यही कारण है कि उन्होंने अब इतने बड़े-बड़े एडवर्टाइजमेंट के अंदर अपना चेहरा नहीं चमकाया। ये हुआ कैसे, बहुत हैरानी वाला है। एज ए जर्नलिस्ट मैं आपको बताना चाहता हूं, सचमुच ये शॉकिंग न्यूज है। जरा इसको महसूस करके देखिए कि 9 साल के अंदर एक कोई एड ऐसा दिखा दे जिसमें केजरीवाल ने अपना मुंह ना दिखाया हो, और ये 9 साल में पहला ऐसा एडवर्टाइजमेंट है जिसके अंदर अरविंद केजरीवाल का मुंह यानी कि चेहरा दिखाई नहीं दे रहा। बहुत जबरदस्त बात है, आप इस खबर को महसूस करके देखिएगा कि एक आदमी जिन्होंने हजारों करोड़ रुपया अपना चेहरा चमकाने के लिए दिल्ली के खजाने से बर्बाद कर दिया, आज वही आदमी अपना मुंह नहीं दिखाना चाहता है एडवर्टाइजमेंट के अंदर। बड़ी बात है, सोचिएगा जरूर ये आखिर हुआ कैसे। समझिए, इस खबर को जरूर देखिएगा, इस खबर को जरूर समझिएगा कि बात बात में अरविंद केजरीवाल जिस तरीके से लोगों के सामने आया करते थे, आज वो उस स्थिति में नहीं है, यानी कि उनका बुरा वक्त आ चुका है और अब वो बहुत ज्यादा टेंशन में चल रहे हैं और उन्होंने अपने डिपार्टमेंट्स को ये मना कर दिया है कि उनका चेहरा ना चमकाया जाए, तभी ऐसा हुआ होगा। ये बड़ी बात है, सोचिएगा जरूर। अगर आपको मेरी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा कि अरविंद केजरीवाल का चेहरा आखिर इस एडवर्टाइजमेंट से गायब कैसे है। अगर आपको मेरी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा। जय हिंद, जय भारत।